मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूटीब चानल को सब्स्राइब करें और वेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर हो गया और जो हमारा उत्तर पूर्वी राज में जो असम है यहां पर मांसुन जल्दी पहुंचा था समय पर पहुंचा था लेकिन घुसला धार बारिश इतनी जादा हुई कि वहां बार जैसी स्थिति बनी हुई है अभी भी संचौर बगेरा जो कई लाके हैं जो पाली वग पहुंचा था उत्तर पदेश और गुजरात यहां पहुंचा जाना चाहिए था लेकिन अभी भी मांसुन थोड़ा सा पीछे बना हुआ है तो यह जो इस तरह से कवर हो जाने चाहिए थे यहां पर मांसुन आ जाता है यूजली पच्चीस जून को और पच्चीस जून को पहुंचा और आठ जुलाई को यह वो हैवह पूरे भारत को कवर कर जाता है तो यह मांसून की स्थित होती है लेकिन इस बार मांसून काफी जादा धीने चला लेकिन पिछले दो तीन दिनों से हम देख रहे हैं मांसून तेजी से आगे बढ़ रहा है और अगले दो दिनो में महनसुल बहुत ज्यादा इलाकों कबर कर जाएगा यानि कि दिल्ली विल्ली यह जितने भी इलाके हैं पंजाब हर्याणा और यह राइस्तान के कुछ इलाकों तक चूँ सकता है गुजरात के इलाके और जात तक आ सकता है और मद्य परदेश और उत्तरपदेश इसके जाते लाकों कबर कर जाएगा तो यह काफी अच्छी अच्छाल है यानि कि काफी देर से सुरुआत हुई लेकिन अब जो बारिश इत्विदिया वो अच्छे होने वाली है लेकिन उसके बावजूद कुछ इलाके ऐसे रहेंगे जहां पर इंतिजार बना रहेगा खास जाकर के रहत मिल सकती है तो यह मांसून है यह क्लाइमिट चेंज का जो असर हम देख रहे हैं यानि कि परयावण का जो वह जो चेंज जा रहे हैं उसका यह असर दिखाई दे रहा है कि कोई सर्दियों में सर्दी नहीं पड़ रही और गर्मियों में जब हीट वेवा बारिश देगा गंगा के वेट अनि यानि दिखाया नहीं की बना हुआ है तो वह बने और यहां से इस तरह से जा रही है तो यहां पर जो बारिश होगी वह आप कहसकते हैं कि जो तिलंगाना है आंदर प्रदेश है जो बिधर्ब मराठवाड़ा और दो तो कई लाके तो मुसलाधार बारिश देखेंगे लेकिन कुछ इलाकों में अभी भी बारिश की कमी देखने को मिलेगी अगर हम उत्तर भारत से सुरू करते हैं तो जो गिल्गिट बालिटिश्टान है मुझफरवाद लद्दाख और जम्मू घश्बिर यहां पर कि जो बारिशे काफी ज्यादा कभी-कभी नुकसान भी पहुंचाते हैं अगर आप पाड़ों पर जा रहे हैं तो थोड़ा सा दियान रखिए और उसी तरह से पंजाब हर्याना दिल्ली यहां पर अगले 24 गंटों में बारिश के अदिया सुरू हो जाएंगी आज से ही सु सुरू हो जाएंगी लेकिन पश्चमी जिले हैं पंजाब और हर्या के वो थोड़े से अभी बारिश में पीछे रहेंगे जैसे कि आप कैसे के फिरोजपूर बडिंडा तरंतरन अवोर पजलिका गुर्दासपूर और अमरसर बठानकोर्ट इन इलाकों में बारिश कम होग और लगाता फिर बारिश होगी बहुत जादा तेज नहीं होगी लेकिन फिर भी बारिश होगी तो यह इसको कवर किया हमने अब बात करते हैं पच्चिमी राइस्तान की जैसलमीर जोतपूर बार मेर शिरोही पाली राजसमन ढूंगर पूर यह जो इलाके हैं यहां पर बा इस इलाके में तो बारिश होगी लेकिन बाकि जो लाकि बारिश नहीं होगी अभी प्रयागराज वारानसी बदोही जौनपूर यह जो है रायवरेली बगएरा यहां पर रहेंगी वीच वीच में तेज वारिश हो सकती है और उपर जो गोना बस्ती है और जिदार नगर फ बिदलपूर तक पूरे चतिसगर में बारिश काफी ज्यादा चेह होने वाली है और बिदर्म मराठवाड़ा में बारिश की गत्विदियां काफी ज्यादा तेज बूसला धार यानि पचास साथ सब्तर मिलीमीटर की बारिश कई लाकों में हो सकती है नागपूर अकोला व अकल में ही आ जाएगा और उसी तरह से पूरे और उसके आसपास के बारिश अच्छी होगी जो दक्षणी और पूरवी जो गुजरात है यहां पर भी बारिश की गत्विदिया अच्छी दिखाई देने वाली है चोड़ाश्टा का चोपश्मी राष्तान अभी इन्तियार करेंगे और जो दक्षिन भारत है वहां पर भी बारिश की गत्विदिया लगातार रहेंगी और यह जो यहां से जो आप यह देख रहे हैं यह लगातार मौश्टार दे रही है तो इस इलाके में यहां पर जो साइक्मोनिक सर्कूलिसन यहां से ट्रफ है तो यह पूरा जो इस इलाके में बारिश थोड़ी सी कम है अगले दो-तीन दिरों के दोरान उसके बाद यहां पर बारिश बढ़ जाएगी तो कुल मिला करके अब यह जो इलाके कम बारिश देखेंगे और यह जो रीजन है यह पूरी तरह से एक तरह से शुश्क बना रहेगा गरम बना रहे और अभी क्या हो रहा है कि जो हवाएं हैं वो जैसे मैंने बताया था कि पहले क्या था यहां से लगाता रमी आ रही थी तो पूर उत्तर वी राज्यों में अगले चार-पॉंच दिनों तक बारिश कम रहेगी लेकिन बागी इलाकों में जो मद्य भारत है सबसे आदा बार और बारत और बागी जो उत्तर वारत है पहाड है वहां पर भी बुस्ला दरबारिश की सम्मावना नजर आ रही है में अभी के लिपने मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूटीब चानल को सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखे नजर